यस चलो भाई ठीक है तो अब देखो हमारे पास हमने लास्ट क्लास में अगर मेरे पास इस तरीके से कोई ग्राफ आया था ठीक है और वो इस तरीके से है तो अगर मेरे पे दो ग्राफ इस तरीके से शो हो रहे हैं ठीक है एक मेरे अरे बदतमीज। हाँ भाई एक ऐसे है।
सर आप स्क्रीन शेयर कर रहे हो क्या?
स्क्रीन शेयर नहीं हो रखी है क्या?
नहीं सर मुझे तो नहीं दिख रहा है।
हो रखी है सर।
अच्छा हो रहा है।
हो रही है सर.
रिफ्रेश करो एक बार क्या पता तुम्हारा टिम्बल विम्बल लगवाया क्या तुमने अभी रिसेंटली नहीं टिम्बल विम्बल में ऐसे ही हो जाता है। ठीक है तो इसको एक्सटेंड करो ठीक है और इसको भी एक्सटेंड करो। अरे वाह क्या बात है श्रेया। ठीक है। ये हमारे पास क्या है तो इस तरीके से हमारे पास इस तरीके से एक्सटेंड करना होता है ठीक है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक कृति तुम बोर्ड पे ध्यान देख लो। तुम बार बार स्क्रीन में उसको जूम करके देख रही हो ये, ये तरीका है ऐसे नहीं करते ठीक है। और ये हमारे पास इस तरीके से ये डब्ल्यू नॉट ठीक है। तो इसका मतलब ये वाला तो ये मेरे पास अगर ए है और ये मेरे पास बी है तो जरा बताओ मुझे किसका वर्क डन ज़्यादा होगा डब्ल्यू ए या डब्ल्यू बी?
बी.
तो डब्ल्यू बी का वर्क डन जो है वो मेरे पास ज़्यादा होगा राइट। और ये किस किस के बीच ग्राफ हमने बनाया था फ्रीक्वेंसी के बारे में और यस फ्रीक्वेंसी और ये था हमारे पास स्टॉपिंग पोटेंशियल के बारे में जिसको हमने वी नॉट का नाम दिया था ई वी नॉट. याद आया श्रेया प्यारी प्यारी बच्ची? तो अब जरा मुझे एक बात बताओ हमारे पास जो मेन इक्वेशन होती है वो होती है H mu is equal to H mu naught plus का काइनेटिक एनर्जी यस और नो?
Yes sir.
तो एच म्यू को तो चलो एच म्यू रहने दो एच म्यू नॉट को क्या मैं वर्क फंक्शन ले सकता हूँ डब्ल्यू वर्क फंक्शन और काइनेटिक एनर्जी को हम क्या लेते हैं ई वी नॉट. अब तुम्हें स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन पता है y is equal to क्या होता है एम एक्स प्लस सी होता है।
Yes sir.
Yes sir.
Last class में यही दिक्कत आ रही थी शायद हमारे पास ये फ्रीक्वेंसी है तो अब y पे हमने क्या रखा हुआ है y पे हमने रखा हुआ है फ्रीक्वेंसी और ये है मेरे पास v नॉट तो मुझे इस v नॉट को y बनाना है y is equal to m x plus c होता है तो इसका मतलब इस ये होता है कि y एक्सिस पे जो तुम्हें रखना है वो यहाँ रखो x एक्सिस पे ये वाला इसके आगे वाला स्लोप होता है और ये कांस्टेंट होता है इंटरसेप्ट y इंटरसेप्ट होता है ना ठीक है। तो इसका मतलब अगर मुझे v नॉट निकालना होगा तो बाकी सबको इधर ले आओ फिर तो ये हो जाएगा h mu माइनस का w naught is equal to E V naught. E से पूरी इक्वेशन को डिवाइड कर दो तो ये क्या बन जाएगी h upon E mu minus का w naught by E is equal to V naught. कोई डाउट है इसके अंदर ये इक्वेशन जो आई है अभी? सारे बच्चे ध्यान से देखें तो अब इसको मैं क्या ले सकता हूँ y is equal to m x plus का c।
No sir.
अब जरा c बताना c की वैल्यू क्या आ गई फिर अगर कंपेयर करोगे इस इक्वेशन से तो
Minus W naught by E.
माइनस इस माइनस का मतलब ये y के नीचे जाएगी या ऊपर आएगी?
नीचे।
तो ये नीचे आ रही है W, तो यही वर्क डन मतलब वर्क फंक्शन है, ठीक है। स्लोप की वैल्यू क्या आई है, m की वैल्यू मतलब स्लोप होता है, m मतलब स्लोप होता है।
H by E.
बायो वाले बच्चों को थोड़ी सी दिक्कत आएगी, ठीक है, क्योंकि ये इक्वेशन इन ट्वेल्थ, वैसे तो इन लोगों को भी पता नहीं है, मैथ्स बस नाम के लिए इनके पास। तो m is equal to क्या होता है, चुप हो जाओ, तो m is equal to क्या हो जाएगा, h upon e।
कुछ भी।
तो ये क्या है हमारे पास स्लोप, स्लोप का मतलब होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, जिसको तुम tan theta से भी रिप्रेजेंट करते हो, ठीक है। तो h upon e है मेरे पास। तो ये इक्वेशन थी तुम्हारे पास। तो स्लोप अगर पूछा जाए तुमसे कि कोई भी ऐसा दे रखा है, अगर तुम्हें we not और फ्रीक्वेंसी के बीच में दे रखा है ग्राफ, तो स्लोप क्या बोलोगे हमेशा, h by ई। और ये जो तुम्हें जो वैल्यू बतानी है ये h by ई लिखा है, और ये जो होता है ये वर्क फंक्शन होता है, याद रहेगा। तो इसका मतलब हम चाहें तो मतलब वर्क फंक्शन का और फ्रीक्वेंसी के बीच में रिलेशन हम ग्राफ के अकॉर्डिंग बना सकते हैं। तो श्रेया इसके अंदर कोई भी डाउट है?
No sir.
अच्छा ये सी का मतलब क्या होता है श्रेया?
कांस्टेंट।
हाँ कांस्टेंट, इसी को हम क्या बोलते हैं, वाई इंटरसेप्ट भी बोलते हैं ना, ठीक है।
Yes sir.
हाँ।
तो y पे जो आ रहा है, तो y पे जो नीचे की साइड आ रहा है माइनस में, तो इसे तुम्हें याद रखना है डब्ल्यू नॉट अपॉन में ई। किसी को भी कोई भी सिंगल डाउट इसके अंदर? आदित्य, मैथ्स आती है तुम्हें अच्छी वाली? आदित्य बोलो। यस सर, आती आती है sir, okay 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 Aditya, ठीक है।
Yes yes sir.
तो देखो, ओके शट अप।
यो।
तो ये हमारे पास क्या है, इंटेंसिटी आ रहा है अब। तो इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, देखो ये वाला फॉर्मूला तुम सबको याद रखना है। इंटेंसिटी का मतलब अपने आप में क्या होता है, एनर्जी से होता है। तो कितने एरिया में कितने टाइम तक एनर्जी आ रही है वो इंटेंसिटी कहलाती है। भाई देखो मेरा ये फोन है, मान लो इस फोन में मान लो कोई भी एक लाइट तुम फॉल करवा रहे हो, तो अगर इसके ऊपर कोई भी लाइट गिर रही है तो कितने एरिया तक कितनी लाइट पड़ी है और कितने टाइम तक पड़ी है, वही तो इंटेंसिटी इसने एब्जॉर्ब करी। ए, एक मान लो श्रेया ने एक मिनट के लिए करा और कृति ने एक घंटे के लिए फोन को रखा, तो कृति का फोन में थोड़ा सा एकदम गर्म हो गया, टच किया तो जल गया हाथ।
Yes sir.
इसका मतलब तो टाइम भी बहुत बड़ा रोल प्ले करता है यहाँ पे। तो energy is energy by area into में टाइम, तो ये इंटेंसिटी का होता है फॉर्मूला, सबको याद रखना है। अच्छा एनर्जी अपॉन में टाइम क्या हो सकता है? एनर्जी अपॉन में टाइम बोलो या डब्ल्यू अपॉन में टाइम बोलो, मतलब एनर्जी और वर्क एक जैसा होता है ना, इलेवेंथ में पढ़ा था वर्क एनर्जी थ्योरम। तो एनर्जी अपॉन टाइम या वर्क अपॉन टाइम क्या हो सकता है?
पावर।
Power.
वेरी वेरी गुड, ठीक है। तो कुछ बच्चों से मुझे उम्मीद रहती है अच्छी, और वो सच में जवाब भी देते हैं, बाकी बच्चे तो चलो ठीक है, कोई बात नहीं, मनमोहन सिंह जी। तो ये हमारे पास क्या है, इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन का फॉर्मूला सब बच्चों को याद रखना है, ये भी पता होना चाहिए। कभी-कभी वो तुमसे पावर पूछ लेता है, इंटेंसिटी दी जाती है और एरिया दी जाता है। तो इस तरीके से क्वेश्चन कर लोगे एवरीबॉडी। महक, श्रेया?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, तो ये फॉर्मूले, ये सब चीजें याद रखनी है। अच्छा महक जरा एक बात बताओ, ये जो हमारे पास ये जो पूरा चैप्टर है, इस चैप्टर के अंदर दो चीजें आई थी कि दो टाइप के नेचर होते हैं, तो वो नेचर लाइट के कौन कौन से लिए गए थे?
सब पार्टिकल और वेव।
ठीक है, तो पार्टिकल और वेव नेचर होता है, तो इन दोनों को किसने कंबाइन करके एक वेवलेंथ निकाली थी, उस साइंटिस्ट का क्या नाम था? दोनों को कंबाइन करके।
सर आइंस्टाइन।
नहीं नहीं नहीं, डी ब्रोगली। आइंस्टाइन तो उसके लिए था ना पार्टिकल।
हाँ। पार्टिकल पार्टिकल के।
तो E is equal to M C square, ठीक है, आइंस्टीन ने दी थी, तो बच्चों बच्चों को याद करवा देते हैं, छोटे छोटे बच्चों को बोलते हैं ई बेटा बोली E is equal to M C square, तो वो बोलता है, ठीक है।
hmm.
और इस तरीके से ई इज इक्वल टू क्या होता है, एच म्यू, ठीक है। तो अब दोनों को कंबाइन करोगे तो क्या हो जाएगा? अच्छा, एम सी स्क्वायर को एम वी स्क्वायर बोलो, ठीक है, बेटर रहता है, क्योंकि वो आगे जाके ये भी बना जाएगा, या चलो तुम यही बोलो, कोई बात नहीं। तो दोनों को कंबाइन करते हैं, M C square is equal to, बस तुम चुप रहोगे, अभी रुक जाओ, तुम्हारे घर पे कॉल आएगा, फिर तुम्हारा बनाएँगे अच्छे से।
MC सही है सर।
और एच म्यू को हम क्या बोल सकते हैं, एच सी बाई लैम्डा, तो सी से सी कट जाएगा, तो अभी मेरे पास क्या हो जाएगा, lambda is equal to H upon M into C, right. तो अभी मेरे पास एम इंटू सी को हम क्या बोल सकते हैं, एम इंटू we बोल दो, क्योंकि ये मोमेंटम होता है, तो एच अपॉन पी। ये डेरिवेशन, डेरिवेशन नहीं, ये चीजें मैंने कितनी बार बता चुका हूँ मैं, और अगर बच्चों को अभी भी नहीं पता तो ये बहुत ही अपने आप में बहुत शर्मनाक बात है, ठीक है। तो यहाँ तक किसी को भी कोई डाउट है एवरीबडी? तरफदार,
नो सर.
सर ये चैप्टर हमारा और कितने दिन तक चलेगा मतलब?
ठीक है, हाँ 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 बोलो प्यारी प्यारी बच्ची। आज खत्म है ये चैप्टर,
अच्छा और इसके जो दूसरे वाला एटम?
एटम के लिए भी तीन क्लास चाहिए एटलीस्ट।
अच्छा सर अगले हफ्ते वेव ऑप्टिक्स का टेस्ट रख रहे हैं मेरे को समझ नहीं आ रहा मैं करूँ कैसे।
वेव ऑप्टिक्स का, ठीक है, मैं वेव ऑप्टिक्स की क्लास अपलोड कर दूँगा, वहाँ पे जाके देख लेना, ठीक है।
हाँ। ओके।
अभी तो मैं अभी नहीं करवाऊँगा, पहले जब तक ये पूरा खत्म ना हो जाए। वैसे वेव ऑप्टिक्स में दो ही तो चीजें हैं, सिंपल सी चीजें हैं, चलो हम करवा देंगे, चिंता मत करो, ठीक है भाई। अब डी ब्रोगली वेवलेंथ है, देखो यहीं पर ही हमारा पूरा का पूरा यहाँ पे चैप्टर होता है समाप्त, लेकिन एक चीज तुम लोगों को याद रखनी है, काइनेटिक एनर्जी जो होता है वो क्या होता है मेरे पास, हाफ एम वी स्क्वायर होता है, सबको पता है। तो अगर तुम इस पूरे को मल्टीप्लाई कर दो एम एन एम से, तो ये क्या बन जाएगा मेरे पास, हाफ एम स्क्वायर, ये सेम इलेवेंथ वाला ज्ञान है, तो ये क्या हो जाएगा, half P square by two M हो जाएगा।
यस सर वो रूट रूट टू के।
अगर तुम्हें मोमेंटम दे दिया जाए, भाई एम वी मोमेंटम होता है ना, तो ये पी स्क्वायर हो गया, तो इसका मतलब kinetic energy half M V square होता है। लेकिन अगर तुम्हें मोमेंटम दे दिया जाएगा तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा, half P square by M या P square by two M. P का मतलब क्या होता है आर्यन, देखना सारे बच्चे, हाँ आर्यन, पी का मतलब क्या है यहाँ पे, पेपेवर सोमनीफेरम
सर पी का मतलब जो होता है ना
हाँ।
वो होता है मोमेंटम।
पापा टाइप से।
पापा?
हाँ तुम बोलो कुछ।
मोमेंटम होता है सर पापा क्या होता है?
एक कार्टून आता है ऐसे पेपे। <laughs> वो पिग जैसे होता है पेपा।
पेपा है सर वो पेपे नहीं है।
अच्छा बच्चे बता रहे थे नाइन्थ वाले बच्चे बता रहे थे एक बच्चे ने डीपी लगा ली थी वो पिग जैसा जो होता है तो बच्चे बोले पेपे।
पेपा तो पे,
ठीक है तुम देखते हो क्या बोला कार्टून?
पेपा है वो पेपे।
पेपा ओके। अच्छा कार्टून है क्या बहुत?
कभी कभार देखो। बढ़िया है सर आप भी देखें।
अच्छा ठीक है देखेंगे। तो ये हमारे पास क्या है तो K is equal to P square by two M है। बहुत बदतमीजी करने लग गए तुम अभी रुक जाओ। तो अब मुझे एक बात बताओ अगर अगर स्टॉपिंग पोटेंशियल लगा दिए गए तो वही काइनेटिक एनर्जी किसके बराबर होता है? ईवी नॉट के।
Yes sir.
तो ईवी नॉट के इक्वल कर सकता हूँ। ठीक है तो यहीं से अगर मान लो तुम्हें स्टॉपिंग पोटेंशियल दे दिया जाए और तुमसे बोले मोमेंटम निकालो तो वो किसके बराबर हो जाएगा? Two M E V naught under root हो जाएगा क्या?
Yes sir.
तो तो ये इस तरीके से मोमेंटम भी निकाल सकते हो।
Yes sir.
अच्छा ये स्मॉल पी है मुझे लग रहा कैपिटल में कैसे हो गया? ठीक है भाई एक ही बात है वो। ठीक है तो टू एम ई वी या ई वी नॉट तो इस तरीके से मोमेंटम भी तुम निकाल सकते हो। ठीक है ये, ये अब फॉर्मूले हैं इस पे क्वेश्चन आएँगे एग्ज़ाम में ध्यान रखना। ये जितने भी अभी राइट now तुम स्क्रीन पे देख रहे हो lambda is equal to H upon M V होता है। एच अपॉन एम वी का मतलब हम पी बोलते हैं। तो अभी अभी तुमने पी निकाल लिया तो मान लो अब तुमसे डी ब्रोगली वेवलेंथ दे दे और इस पी की जगह पे क्या मैं ये लिख सकता हूँ? रूट टू रूट टू अच्छा रूट टू एम के भी लिख सकता हूँ और root two M E V naught भी तो लिख सकता हूँ अगर स्टॉपिंग पोटेंशियल दे दिया जाए तो।
Yes sir.
Root two M E V naught. तो ये फॉर्मुलेज हैं सबके टिप्स पे होने चाहिए। वैसे तो तुम वहाँ पे खुद डेरिवेशन मतलब खुद फॉर्मुले ड्राइव कर लोगे अगर भूल गए तो, लेकिन याद रखोगे तो ज्यादा बेटर है टाइम बचाने के लिए। ठीक है, ये सब फॉर्मुले तुम एक सेकंड में बना भी लोगे, वहाँ पे एक मिनट लगेगा, लेकिन कोशिश करो कि याद ही हो जाए तो ज्यादा बेटर रहेगा। ठीक है भाई, किसी को भी कोई डाउट है इसके अंदर?
No sir.
No sir.
अच्छा, हमने ना एक ना पोटेंशियल दिया और वहाँ पे हमने करंट को ज़ीरो कर दिया, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन रुक चुके होंगे। अगर तुम एक स्टॉपिंग पोटेंशियल दे दो और अब कोई करंट नहीं आ रहा, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन रुक गए हैं या चल रहे हैं?
रुक गए हैं।
रुक गए, तो जैसे ही करंट आना बंद हुआ हमने वहीं पर ही रोक दिया, तो हमने उसके मतलब वोल्टेज को हमने नोट कर लिया। तो अब ना देखो हमने क्या करा फिर, एक सेकेंड, तो फाइनली अगर मैं यहाँ पे लैम्डा की वैल्यू निकालने की कोशिश करता हूँ तो एच क्या होता है six point six three into ten की पावर थर्टी फोर, हाँ रूट ये मेरे पास टू का टू रहेगा।
माइनस थर्टी
मास क्या होता है मेरे, अच्छा ये वाला लगाते हैं, ठीक है, तो एक सेकंड, अगर मास की मास की वैल्यू जरा बताओ एक बार कितनी होती है?
nine point one into ten power minus thirty one
Nine point one.
KG, good, ठीक है।
K G.
अब ये मेरे पास ईवी नॉट है, ई का मतलब क्या होता है?
One point six two.
One point six into ten to the power Minus ninety.
Minus
अब जो वोल्टेज है, वैसे तो वोल्टेज हमें, हमने एक्सपेरिमेंट करके देखा, लेकिन वो वोल्टेज तो चेंज हो सकता है ना अलग अलग कंडीशन में। तो इसलिए हमने उस वोल्टेज को V का V ही रहने दिया। तो अब V और लैम्डा के बीच में हमने जब इसको पूरे को सॉल्व कर लिया ना तो पता ही क्या आया? Lambda is equal to 12.3 under root V ये अंडर रूट है ना पूरा? अंडर रूट जा रहा है ना पूरा का पूरा? Under root V into angstrom तो इसका मतलब मेरे पास एक फॉर्मूला और आ गया स्टॉपिंग पोटेंशियल और कैलकुलेटेड जितने भी कांस्टेंट है हमने उनको सॉल्व किया तो lambda is equal to one देखो वन के बाद टू आता है टू के बाद थ्री तो ट्वेल्व पॉइंट थ्री मतलब वन टू थ्री तो वन टू पॉइंट थ्री रूट में वी एमस्ट्रॉन्ग याद रहेगा, ये है इस चैप्टर का लास्ट पार्ट और वैसे भी एक एक्सपेरिमेंट और क्या और क्या कराया गया था जिसका नाम है Davisson and Germer experiment but वो हिस्सा कट चुका है तुम्हारा तो इसलिए वो सिलेबस में है नहीं अब। तो इसी के साथ तुम्हारा ये वाला चैप्टर फाइनली यहाँ पर होता है समाप्त। ठीक है भाई? याद रहेगा? तो DUAL NATURE का चैप्टर कैसा लगा?
Yes sir.
ये अक्षत। <laughs> अच्छा तुम लोगों के पास तो वो है चैट, ठीक है। तो फाइनली हमारा यहाँ पे ये चैप्टर होता है समाप्त, ठीक है। तो अब कुछ इसके क्वेश्चंस अगर हम ट्राई करें तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि मुझे पता है कि इस, इस जब भी इसके क्वेश्चन आते हैं और बच्चे एकदम क्या होता है, डब्बा गोल हो जाता है उनका। डब्बा गोल का मतलब यहाँ पे है कि बस एकदम चुपचाप बैठे रहेंगे, शक्ल देखेंगे दूसरे की, दिखा दे भाई प्लीज, ठीक है। तो अब यहीं पर ही हमारा चैप्टर खत्म है, तो मैं कुछ क्वेश्चंस ले लेता हूँ, एक सेकेंड। पहली बात तो ये तो समझ में आ गया ना वर्क फंक्शन निकालने वाला, इस टाइप के क्वेश्चन बहुत मिलेंगे तुम्हें ऐसे और ऐसे, ठीक है। तो बस लाइन को एक्सटेंड करो, जिसका ज्यादा आ रहा है वर्टिकल उसका वर्क फंक्शन ज्यादा आएगा, राइट एवरीबॉडी? तो इस टाइप के क्वेश्चंस में तो मुझे लगता नहीं है कि कोई डाउट होगा।
Yes sir.
अब जरा सारे बच्चे क्वेश्चन लिखें, लिखो an alpha particle and a proton, an alpha particle and a proton are accelerated, are accelerated, are accelerated through the same potential difference, through the, through the same potential difference. Calculate the ratio of, calculate the ratio of linear momentum, calculate the ratio of linear momentum acquired by both of them. Ratio निकालना है हमें, तो कितना निकलना चाहिए जरा बताना एक बार। क्वेश्चन एक बार ध्यान से पढ़े सारे बच्चे।
अल्फा पार्टिकल और ये तुम्हें दे रखा है प्रोटॉन। तो अल्फा पार्टिकल का तुम्हें ये सब सिनेरियो पता है, मास और चार्ज के बीच में क्या रिलेशन होता है वैसे? सारे बच्चे ध्यान से सुनना, अगर प्रोटॉन का मास एमपी है तो ध्यान रखना अल्फा पार्टिकल का मास फोर टाइम्स होता है इस प्रोटॉन से। और अगर चार्ज ई है, मतलब चार्ज अगर क्यू ले रहे हो तो ये टू क्यू होता है। अल्फा पार्टिकल एक तरह से हीलियम जैसा होता है, तो डबल चार्ज और पता है ना हाइड्रोजन हीलियम, तो Eight ratio one आ रहा है सबका।
Sir eight ratio one.
चेक कर लेते हैं अभी मैं। दीक्षा तुम्हारा तरफदार Question समझ में आ गया?
Yes sir.
यस सर
अच्छा रेशो कितना आ रहा है?
सर कर रहा हूँ।
ठीक है, क्वेश्चन एक बार ध्यान से पढ़ोगे तो लिखा है कि accelerate through the same potential difference. इसका मतलब यहाँ पे हमें ये तो पता है कि kinetic energy is always equal to potential difference जिस पे करा है स्टॉपिंग पोटेंशियल। स्टॉपिंग पोटेंशियल भी नहीं, अगर वो पोटेंशियल डिफरेंस भी बोल रहा है तो वी तो लिखेंगे ही ना यार, ठीक है।
Yes sir.
तो पोटेंशियल डिफरेंस के हमने उसमें कर रखा है, तो ठीक है, एक सेकेंड एक सेकेंड एक second, sorry sorry sorry. An alpha particle and proton are accelerated through the same, अच्छा हाँ दोनों को सेम पोटेंशियल डिफरेंस पे करा है, ठीक है, दोनों को सेम पर करा है, मतलब काइनेटिक नहीं। अब हमें पता है कि काइनेटिक एनर्जी और वर्क के साथ रिलेशन होता है, तो काइनेटिक एनर्जी अगर वर्क का रिलेशन होता है तो काइनेटिक एनर्जी का वर्क को अगर मुझे ईवी के उसमें लिखना है तो ईवी लिखूँगा ना मैं, ईवी not we, क्योंकि वर्क we का फॉर्मूला जो होता है वो क्या होता है डब्ल्यू बाई क्यू, तो डब्ल्यू कितना हो जाएगा ईवी, यही तो बताया था मैंने, याद आ रहा है ना टेंथ वाला।
Yes sir.
तो Potential is equal to work done by Q, तो यहाँ पे क्यू क्या है, ई के जैसा है चार्ज, मतलब ये ई को तुम क्यू ही ले सकते हो क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन नहीं है ना, प्रोटॉन और अल्फा पार्टिकल है, तो बेटर टू राइट क्यू, तो क्यू वी, ये बात तुमने पहले से ही दे रखी है, बहुत बार मैंने कराई हुई है।
Yes sir.
Kinetic energy is always equal to Q V. अब जरा बताना काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर, और ये क्या है मेरे पास क्यू वी, ठीक है। तो अब इसने पूछा क्या है तुमसे, रेशियो ऑफ मोमेंटम। अच्छा क्या मैं इसको मोमेंटम बना सकता हूँ? एक काम करो एम और एम से दोनों को डिवाइड कर दो, तो ये क्या बन जाएगा ऊपर पी स्क्वायर, नीचे बन जाएगा, यहाँ पे फॉर्मूले तुम्हें खुद बनाने हैं, फॉर्मूले बनाना सीखो, अलग-अलग सिचुएशन में वो अलग-अलग चीजें बना सकता है, ठीक है। अभी देखते हैं, तो P square by two M और ये हो जाएगा मेरे पास क्यू वी, तो इसका मतलब बताना जरा मोमेंटम का फॉर्मूला क्या हो जाएगा मेरे पास फिर, रूट टू एम क्यू वी तो इस कंडीशन के लिए यही फॉर्मूला तो लगाएँगे। बताओ एवरीबॉडी तो अलग अलग कंडीशन के लिए अलग अलग फॉर्मूले लगाने पड़ सकते हैं।
Yes sir.
अगर उसने मोमेंटम पूछा है तो इसलिए हम ये फॉर्मूला लगाएँगे। अब ले लो दोनों का रेशियो एक मान लो मैं क्या ले रहा हूँ अल्फ़ा के लिए, एक ले रहा हूँ प्रोटॉन के लिए। तो अब जरा बताना एक बार, अगर मैं प्रोटॉन के मास को एम पी और क्यू मान रहा हूँ तो इसको फोर क्यू और टू क्यू मानना पड़ेगा। तो अल्फ़ा के लिए क्या हो जाएगा? टू तो टू रहेगा। एम की जगह पे क्या लिखूँगा? फोर एम क्यू की जगह पे क्या लिखूँगा? टू क्यू और वी की जगह पे वी तो सेम ही था दोनों का। क्वेश्चन देखो एक बार।
Yes sir.
दोनों को same potential पर रखा गया है।
Yes sir
और ऐसी टू अच्छा इसको क्या लिखेंगे अब? ये श्रेया एम या टू एम या फोर एम या सिक्सटीन एम
एम ही लिखेंगे।
क्यों?
क्योंकि प्रोटॉन का तो एम है ना।
अच्छा और चार्ज को?
मतलब मास तो एम है और चार्ज क्यू है। एम पी लिख दो।
एम पे लिख दे चार्ज को।
चार्ज को नहीं मास को।
अच्छा ठीक है। तो v से v cut जाएगा, q से q cut जाएगा, m से m cut जाएगा, 2 से 2 कट जाएगा तो ऊपर क्या बचेगा फिर? रूट टू टू जा फोर बचेगा ना?
Root eight.
तो रूट एट बचेगा? ओ सॉरी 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 फोर भी है। हाँ हाँ फोर भी है। तो फोर टू जा एट एट टू जा सिक्सटीन बचेगा ना? क्या बोल रही हो? अरे फोर बचा हुआ है ना ये वाला? अरे नहीं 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 सॉरी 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 गलती हो गई।
सर टू तो नीचे भी है ना?
टू से हाँ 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 टू से टू कट गया फोर टू जा एट ठीक है, यही तो बोल रहा हूँ टू Eight बचेगा, ठीक है?
It's okay sir.
एक्साइटेड हो जाते हो ज़्यादा ही बच्चे कुछ। तो रूट एट और डिवाइडेड बाय वन बचेगा, कुछ बचा कह रहा है रूट वन बचेगा सर। अबे रूट वन को वन ही तो बोलते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ? रूट एट रेशो वन बचेगा। राइट अच्छा रूट एट को मैं क्या लिख सकता हूँ एक तरह से? Two root two क्या महक तुमने यही बोला था क्या?
Two root two.
रूट एट
नहीं सर मैंने एट बोला था।
अच्छा कोई बात नहीं, रूट लगा लेना, ठीक है? तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा? तो इस तरीके से फाइनली हम ये कर पाएँगे। तरफदार, क्या तुमने भी कुछ कुछ ऐसा ही किया था या कुछ अलग ही किया था?
यस सर मैंने बस कैलकुलेशन मिस्टेक हो गई थी।
ठीक है तो नेक्स्ट क्वेश्चन लिखे सारे बच्चे। सारे बच्चे ध्यान दें, ये चैप्टर बहुत इजी अगर कोई चाहे कोई चाहे तो सिर्फ़ सेकंड बुक बुक के बलबूते पे सिक्सटी प्लस मार्क्स लेकर आ जाता है। दो साल पहले एक बच्चा आया था, वो आया था जनवरी में। और पता है क्या उसका उसका ना कुछ अच्छा वाला सीन हुआ था। ट्वेल्थ में कुछ बच्चे अच्छी चीज़ें करते हैं तो उसका दिसंबर में सीन हो गया फिर। तो भाई साहब आए कि सर मैं तो बस मेरा तो फ्यूचर बर्बाद हो गया है और ये वो तो फाइनली जनवरी में आए भाई साहब। अब भाई साहब को फिजिक्स में कुछ नहीं आता। उनको ये तक नहीं पता कि कूलम्स लॉ क्या है F is equal to K Q one Q two ये भी नहीं पता उसको। तो फाइनली तुमको एक पीडीएफ मिली होगी, ठीक है, फॉर्मूले वाली, एक, एक वो है ना, अरे जो मैंने भेजी हुई है मैंडमाइप माइंड मैप सॉरी, ठीक है, माइंड मैप। तो फिजिक्स का जो माइंड मैप है फॉर्मूलेस का, ठीक है, तो ये हमारे, चुप हो जाओ सारे बच्चे, तो ये जो फॉर्मूलेस का है तो मैंने उसको वो दिया, ठीक है, और ये डेरिवेशन जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट थी, लेकिन उसने मतलब सेकंड बुक ऑफ कोर्स तुम्हें लगता है टफ, ऑप्टिक्स के अलावा बाकी सारा इजी है। तो उसने सिर्फ ये वाला सेकंड वाला सेकंड बुक का ये वाला पोर्शन किया, क्योंकि फर्स्ट बुक में पूरा इलेक्ट्रिक समझना ही पड़ता है फिर इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड, और उसके लिए चाहिए सफिशिएंट टाइम। टाइम इतना था नहीं, ऑल्दो उसने कोशिश करी पूरा समझने की, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डेरिवेशन करी, लेकिन उसको फॉर्मूले सारे याद थे, सारे याद थे उसको। न्यूमेरिकल करने, उसको एक अलग टैलेंट था कि वो फॉर्मूले के बेसिस पे न्यूमेरिकल सॉल्व करना उसे काफी अच्छा आता था कि क्या चीज गिवन दे रखी है और निकालना क्या है, तो उस अकॉर्डिंग फॉर्मूले याद है उसको, बस पता था कि ये ये होता है, ये होता है। I know उसे इतना टाइम नहीं मिला, बट स्टिल उसने जितना अच्छा मैनेज किया ना न्यूमेरिकल में, कि कुछ क्लासेस में उसने वो न्यूमेरिकल कर दिए जो बाकी के पुराने बच्चे नहीं कर पा रहे थे। लेकिन उसके मार्क्स फिर भी मेरे अकॉर्डिंग तो उसके मार्क्स अच्छे थे, 65 मार्क्स उसके आए थे बोर्ड के अंदर 100 में से। तो और उसको प्रैक्टिकल में भी कोई मार्क्स नहीं मिले थे, क्यों? क्योंकि स्कूल में फेमस था वो ऐसी हरकतों से, शायद उसके 24 मार्क्स लगाए गए थे, तो उसके 65 मार्क्स आ गए थे फिजिक्स के अंदर। तो उस हिसाब से अगर कोई जनवरी में अपनी तैयारी कर रहा है, और जनवरी में मार्च में पहला ही एग्जाम था, 4 तारीख को, 4 मार्च को पहला एग्जाम था, और जनवरी में बंदा आया है, तो उसने 2 महीने के अंदर, और भी तो सब्जेक्ट होते हैं भाई, लेकिन फिर भी उसने इतना अच्छा मैनेज किया कि उसके फिजिक्स में 65 मार्क्स आ गए। बच्चे फेल हो जाते हैं जो स्टार्टिंग से पढ़ रहे होते हैं कुछ, वो बच्चा कोई खास इंटेलिजेंट नहीं था, और जिनके साथ अच्छे वाले सीन होते हैं, कोई बेस्ट फ्रेंड था उसका, और दिसंबर में सीन हो गया उनका, तो लड़ाई हो गई थी, तो इसी बात से फिर वो भाई साहब आए डिप्रेशन में। तो 65 मार्क्स तो फिर भी बेटर है, ऑल्दो उसने बाद में इंप्रूवमेंट भी भरा था जहां तक मुझे याद है, और इंप्रूवमेंट के बाद कितने मार्क्स है वो मुझे नहीं पता। ठीक है, ठीक है, क्वेश्चन लिखो, और ये क्वेश्चन हमें आर एन भतौरिया करके दिखाएगा, ठीक है, बाकी बच्चे भी ट्राई करेंगे। लिखो, a proton and alpha particle, ये सेम डिट्टो ऐसे ही जैसे अभी किया है उसके जैसे ही almost. A proton and alpha particle are accelerated through the same potential, accelerated through the same potential, same potential. Which one of the,
Yes sir.
which one of the two has, which one of the two has,
तो potential के आगे एक बार रिपीट करना।
which one of the two has, इन दोनों में से किसके पास, which one of the two has first greater d, greater lambda, मतलब de Broglie wavelength, greater lambda जिसको हम de Broglie wavelength बोलते हैं, किसके पास ग्रेटर, uh, वेवलेंथ है, and B, B less kinetic energy, किसके पास लेस काइनेटिक एनर्जी है, तो जरा बताओ, टेक योर टाइम।
हाँ, देखो भाई अगर लैम्डा की बात की है तो अभी जैसे तूने मोमेंटम निकाला था तो लैम्डा का तो फॉर्मूला तुम्हें पता ही है एच अपॉन पी होता है तो पी में बस वही तो पुट करना है। नहीं आया समझ।
Yes sir.
अबे डी ब्रोगली वेवलेंथ होता है एच अपॉन पी और पी अभी जस्ट तुमने क्वेश्चन किया पी के ऊपर तो पी का फॉर्मूला सेम पुटअप करो उसके अंदर तो वो किसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो रहा है? उस अकॉर्डिंग निकल जाएगा। और kinetic
Sir alpha.
Sir alpha particle.
Alpha particle का ज़्यादा आ रहा है।
Less.
No sir.
नहीं सर उसका वो कम आ रहा है।
सर उसका अल्फा पार्टिकल कम होगा।
अब तुमने दोनों बातें कर दिया, मुझे समझ नहीं आ रहा कि कौन
अरे नहीं नहीं सर अल्फा पार्टिकल कम होगा।
सर उसका कम होगा।
ठीक है ठीक है। और और मैंने क्या पूछा था? किसकी काइनेटिक एनर्जी कम है? तो किसकी कम है?
सर प्रोटॉन की।
प्रोटॉन की कम है। ओके। तुम्हें क्या लगता है आदित्य? काइनेटिक एनर्जी अल्फ़ा की कम है।
Sir alpha की।
ठीक है। देखो भाई, अरे ये मेरे को मेरी आवाज़ आ रही है? अच्छा अच्छा आदित्य वैसे करके सुन रहा है। अच्छा ठीक है। तो देखो ये हमारे पास क्या है? Lambda is equal to I know मेरी आवाज़ बहुत अच्छी है। Lambda is equal to h upon p होता है। तो अगर ये एच अपॉन पी है तो पी का फॉर्मूला अभी अभी मैंने जस्ट क्या कराया? Root two m q v अभी अभी बताया ना थोड़ी देर पहले। तो पी की जगह मैं क्या लिखूँगा?
Yes sir.
Root two m q v यही तो आया था। महक, क्या मैं गलत बोल रहा हूँ?
नहीं सर।
तो बोलो मैं सही बोल रहा हूँ, ठीक है? तो h upon root two m q v अब जरा मुझे एक बात बताओ एच तो कांस्टेंट है टू भी कांस्टेंट है। अच्छा क्या स्टॉपिंग ये जो मतलब वी है मेरे पास, ये भी कांस्टेंट है क्या?
यस सर सेम है।
सेम है दोनों का तो इसका मतलब ये भी फिर कटेगा ही। तो इसका मतलब लैम्डा जो है वो डायरेक्टली किसके मतलब इनवर्सली प्रोपोर्शनल किसके है फिर?
चार्ज।
मास भी तो होता है मैम।
मास और charge
हाँ सर।
हाँ मास और charge.
under root.
क्योंकि अल्फ़ा में मास चेंज हो जाता है।
हाँ।
वेरी गुड ठीक है तो मास इनटू क्यू तो इसका मतलब अगर मैं रेशियो लेता हूँ लैम्डा पी और लैम्डा अल्फ़ा में लैम्डा थोड़ा कंफ्यूज मत होना कि लैम्डा लैम्डा एक जैसा हो गया। ठीक है तो अल्फ़ा थोड़ा सा इस तरीके से बनाते हैं ना। मैं ही हो रहा हूँ लगता है कंफ्यूज तो लैम्डा पी अपॉन में लैम्डा अल्फ़ा तो ये मेरे पास क्या आ जाएगा? देखो अब ये इनवर्सली है तो इसका मतलब यहाँ का अंडर रूट आएगा किसका? Mass of proton and charge of proton और यहाँ पे क्या आएगा? Mass of alpha and charge of alpha right क्योंकि इनवर्स रिलेशन है ना प्यारे प्यारे बच्चों।
Yes sir.
ठीक है, अब जरा मुझे, अब मैं थोड़ी देर पहले एक बात बताई थी, अल्फ़ा पार्टिकल प्रोटॉन से कितना ज़्यादा मास होता है?
Four times.
Four times.
four times होता है, ठीक है प्यारी प्यारी बच्ची। अच्छा और चार्ज कितना होता है? Two times
Two times.
Two times.
और ये क्या होता है मेरे पास? ये तो वही रहता है। अच्छा श्रेया, तुम बताओ, यहाँ पे क्या लिखे हैं इस मास की जगह पे?
M P
एमपी लिखे, मध्य प्रदेश, ओके। एमपी क्यों लिखे? एम ही लिखेंगे ना, जब ऊपर मैंने एम लिखा है तो एम लिखूँगा मैं, और यहाँ पे चार्ज क्यों, ताकि कट जाए, ठीक है। बाकी तुम सही बोल रही हो अपने अकॉर्डिंग, ठीक है।
क्यू।
तो ये मेरे पास कितना हो जाएगा अब, एट आ जाएगा। अरे ये तो सेम वही आया आना था यार।
यस सर।
अच्छा ये ये कोइंसिडेंस है कि वहाँ पर भी रूट टू आया था, मतलब टू रूट टू आया था। हमेशा ये मत समझना कि हमेशा ही root two, two root two आता है, ये कोइंसिडेंस हो गया अभी। कहीं बोलो कि अरे कुछ भी करो आंसर तो यही आता है हमेशा, two root two ratio one, ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। अरे ये क्या हो गया, अरे अरे
आठ।
अरे यार ये मेरा पेन टेप को क्या हो गया। हाँ ठीक है भाई, तो समझ में तो आ ही गया होगा, पीछे कुछ नहीं हुआ है, ठीक है। अब आ रहे हैं हम यहाँ पे क-, किसकी काइनेटिक एनर्जी है, ठीक है, वेरी गुड।
हार्ट अटैक।
ऐसा अटैक आएगा तो फिर सही है, ठीक है। तो अब देखो काइनेटिक एनर्जी की हम बात करते हैं तो काइनेटिक एनर्जी का formula half M V square, तो लेकिन उससे कोई रिलेशन नहीं है, क्योंकि तुम्हें पता है काइनेटिक एनर्जी हमने किसके बराबर किया हुआ है, क्यू We के।
Two B.
क्यू ई सर।
अभी नहीं बात, क्यू वी के बराबर। क्या पोटेंशियल तो सेम है, तो सिर्फ और सिर्फ किस पे डिपेंड कर रहा है kinetic energy,
Q.
Q.
Charge पे, क्यू पे। तो इसका मतलब अल्फा पार्टिकल का चार्ज कितना होता है, टू टाइम्स होता है,
Yes sir.
तो अल्फा का टू टाइम्स होता है, और प्रोटॉन का वही होता है सिर्फ चार्ज ही।
वही क्यू ही होता है।
तो जरा बताना ज्यादा किसकी हुआ फिर,
हाँ,
अल्फा।
प्रोटॉन का, सॉरी अल्फा का।
अल्फा, अबे अल्फा, अल्फा का ज्यादा हुआ और प्रोटॉन का कम हुआ, और मैंने पूछा किसका था,
हाँ।
प्रोटॉन जिसका कम है।
प्रोटॉन, हाँ तो जिसका कम है प्रोटॉन हो गया। लेकिन एक आदित्य नाम का बच्चा है वो कुछ और कह रहा था, मुझे याद है, मैंने नोटिस कर लिया।
नहीं सर, मैं कह रहा था।
हाँ तुमने, अच्छा तुमने गलत बोला था,
हाँ।
कहीं ऐसा नहीं तुम आदित्य को बचा रहे हो अपना इंजाम लेके अपने ऊपर।
अरे नहीं नहीं सर, मैं नहीं बोल रहा था।
ठीक है ठीक है ठीक, अच्छा अच्छा ठीक है, नहीं एक सेकंड, आदित्य,
आ- आदित्य आदित्य सही बोल रहा था।
Yes, sir. Yes, sir.
Aditya अरे डराओ मत यार, आदित्य,
Yes, sir.
अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है, बंद कर लो अपना ऑडियो, ठीक है वेरी गुड। तो ये हमारे पास क्या था, तो I hope ये सब चीजें याद रखोगे। पटाखे कौन छोड़ रहा है भैया, क्यों इस तरह जाओ। हाँ भाई, तो अब हमारे पास क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन लिखें एक बार। देखो यार इस, इस ये मतलब ये जो पूरा का पूरा अपने आप में चैप्टर है ना, इसमें तुम्हें न्यूमेरिकल्स बहुत ज्यादा ट्राई करने हैं, ठीक है। तो I hope कि तुम लोग इस चीज का थोड़ा सा ध्यान रखोगे, क्योंकि अगर ऐसा नहीं करोगे तो ये चैप्टर जितना इजी है उसका कुछ फायदा नहीं होगा। ये मत सोचना कि डेरिवेशन यहाँ से ज्यादा आएँगी, डेरिवेशन जो आती है वो चैप्टर मतलब, अ, बुक नंबर वन से ज्यादा आती है, बुक नंबर टू से मोस्टली, मोस्टली न्यूमेरिकल ये लोग कवर करते हैं सीबीएसई वाले। तो second book is basically for numericals, जितने न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस करो, अगर न्यूमेरिकल के कहीं पे है तो वो सिर्फ और सिर्फ सेकंड बुक में है, वरना कहीं नहीं है। इस तरीके से करके चलो, ठीक है भाई। अच्छा, एक बार एक क्वेश्चन आया था, सारे बच्चे ध्यान से सुनना। एक बार एक क्वेश्चन पूछ लिया था मैं, एक बार आ, मेरे पास क्वेश्चन है ये। ये क्वेश्चन कह रहे हैं why are de Broglie wavelength associated with the moving football not visible. ठीक है, तो पहली बात तो जो मूविंग मतलब फुटबॉल जो होती है वो अपने आप में काफी मतलब छोटी होती है, तो उसकी जो वेव होंगी, वेव तो वैसे भी दिखती नहीं है। मतलब ये क्वेश्चन नहीं था, मेन क्वेश्चन आप सुनना ध्यान से। The wavelength lambda of a photon and de Broglie wavelength of an electron have the same value, मतलब दोनों की वेवलेंथ सेम है। Show that the energy of the photon is. ये बोर्ड में एक बार आया हुआ क्वेश्चन है और जब ये क्वेश्चन आया तो लोगों के तोते उड़ गए, टॉपर तक के भी, कह रहे ये क्या है, ऐसे तो कोई डेरिवेशन एनसीईआरटी में है ही नहीं। तो क्वेश्चन सुने सारे बच्चे, the wavelength of a photon and de Broglie wavelength of an electron, they have the same value. So now show that the energy of the photon is 2 lambda mc upon में h times the kinetic energy of the electron, times the kinetic energy of electron. शायद कुछ लोगों को क्वेश्चन समझ में नहीं आया, तो बस भाई मैंने ये बोला है कि एक फोटोन की वेवलेंथ है, फोटोन की, ठीक है, और ये कह रहा था de Broglie wavelength of electron, de Broglie wavelength दोनों का यूज करती है, राइट, और फोटोन सिर्फ वेव का यूज करती है, ये दोनों आपस में इक्वल है। तो अब कह रहा है कि जो एनर्जी है ना फोटोन की, फोटोन की एनर्जी, तो फोटोन की एनर्जी इतने टाइम से काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन से ये हमें प्रूव करके दिखाना है, ठीक है भाई। अब प्रूव करना है, अब कुछ बच्चे यहाँ पे जबरदस्ती चला के दिखाते हैं, पहले ही प्रूव कर देंगे और फिर उल्टा सीधा लेके चले जाएँगे ऊपर और बीच में कुछ ना कुछ गुच्चे पुच्चे कर देंगे। यूजुअली जो तुम चला के दिखाते हो कि टीचर तो समझ ही नहीं आता उसका कुछ, है ना। तो अब प्रॉपर वे सारे बच्चे ध्यान से सुनेंगे। सबसे पहले मुझे एक बात बताओ, एटलीस्ट जब भी ऐसी सिचुएशन आए ना, कम से कम फॉर्मूले लिख कर आओ जितने तुम्हें पता है, क्या पता कुछ मार्क्स मिल जाए, क्योंकि तुम्हारा एक ही एम होना चाहिए और वो तुम्हारा एम क्या होना चाहिए कि तुम्हें हर क्वेश्चन में ज्यादा से ज्यादा मार्क्स ऑब्टेन करके लाने हैं। अगर तुम्हें तीन क्वेश्चन वाले में दो नंबर मिल गए हैं, बहुत अच्छी बात है, डेढ़ मिल गए हैं, ठीक बात है, एक मिल गया है, ओके ओके है, आधा मिल गया है तो कोई बुरी चीज नहीं है, क्योंकि something is better than nothing वाला कॉन्सेप्ट है, तुम्हें काम करना है। कुछ बच्चे कहते हैं अरे ये तो आता ही नहीं है, छोड़ दो यार, एकदम मैं तो अगली बार दूँगा, अब इंप्रूवमेंट दूँगा, क्योंकि ऐसा एक बच्चे के साथ हो चुका है हमारे पहले बैच के साथ। पहले बैच के साथ फिजिक्स का पेपर एकदम याद है, ला-, लास्ट से लास्ट ईयर पेपर एक बहुत गंदा आ गया था, टफ एकदम से अजीब सा लेवल का। तो बस जब वो फिजिक्स का पेपर देखा उसने एकदम अपनी होप ही पूरी लूज कर दी।
Yes sir.
उसने ये ठान लिया कि नहीं यार अब मैं अगले साल दूँगा। उसी एग्जाम में बैठे बैठे आधे घंटे में उसने पेपर देखा कि इसे तो कुछ नहीं आता, बल्कि उसे आता था, तो स्टार्टिंग का एक घंटा उसने ऐसे देख दूसरे को देखता रहा, अपने आप पे अपने आप को कोसता रहा, पता नहीं क्या करने लग गया। वो तो चलो उसका एक दोस्त था, उसने बोला भाई क्या कर रहा है, कम से कम कुछ तो कर ले, टीचर बाहर भी गई है, मेरे में से देख ले। तो उसने थोड़ा बहुत देखा, थोड़ा बहुत उसे याद आया, तो वो पूरा भरकर आ गया, तो वो पास हो गया। और आज वो दिल्ली यूनिवर्सिटी में, उसने इंप्रूवमेंट भी नहीं भरा, लेकिन उसे आज पछतावा होता है कि यार कम से, क्योंकि उसके जो दोस्त थे ना, पेपर टफ आया तो सिर्फ उसके लिए आया या सबके लिए आया? सबके लिए आया। तो उस पेपर में इतनी लीनियंट चेकिंग हुई सब बच्चों की कि इवन एक लड़का है हमारा चंद्रा, चंद्रा जिसको जिस वो एस डब्ल्यू स्कूल में है, उसके मैथ्स में जीरो नंबर आए थे, जीरो प्री बोर्ड के अंदर मैथ्स में। और स्कूल वालों ने उसके पेरेंट्स को बुलाया कि इसको मैथ्स नहीं बायो दे दो। दो महीने रह गए थे सिर्फ बोर्ड में, और मैथ्स में जीरो नंबर लाया था वो। उसके फिजिक्स में 86 मार्क्स आ गए उस टफ पेपर के अंदर। कुछ ना कुछ लिख कर आया, कुछ ना कुछ, ये सब चीज, ऐसी ऐसी चीजें हुई हैं बच्चों के साथ। मैं खुद हैरान था कि क्या कराया तुमने। मैंने उसे खुद कॉल किया था, मैंने कहा फिजिक्स में क्या हो गया तुम्हारे?
सर उस टाइम मार्क्स दे दिए थे सबको दे दिए थे।
हाँ तो अरे जो भी है मतलब ओवरऑल तो अच्छा है ना। मान लो अगर चंद्रा भी ऐसी लू, लू, लूज कर जाता हो, प्रियांशु था उसका नाम, शायद तुम देखते भी होगे उसे, आ, वो शायरी जो गाता है <laughs> देखा है तुमने?
हाँ। हाँ।
मैं उसका स्टेटस भी लगाता हूँ। तो फिजिक्स में उसने ऐसे ही करा था।
Yes
वो बहुत टैलेंटेड लड़का था और बहुत ही बहुत ही मतलब बहुत अच्छा बच्चा है वो। तो अब तो वो डी में है, सेकेंड ईयर में, सेकेंड ईयर होने वाला है उसका। तो लेकिन फिजिक्स में उसने ऐसा काम कर दिया था और उससे मैं मेरे को तो गुस्सा आई थी ऑफ कोर्स कि तुम्हें इतनी बार, क्योंकि इतनी बार समझाया था मैंने कि कुछ भी हो सकता है, लेकिन तब भी सब भूल गए भाई साहब। पता नहीं उनको अपने आप से कितनी एक्सपेक्टेशन थी। तो ठीक है, हाँ एक्सपेक्टेशन थी सबको थी, लेकिन स्टिल ऐसा तो नहीं है ना हमें अपना बेस्ट देना होता है हर सिचुएशन में। तो जब भी ऐसे क्वेश्चन आए रैंडम, तो तुम्हें कोशिश करनी है, कोशिश करके जितने भी तुम्हें फॉर्मूले आते हैं एटलीस्ट वो तो लिख कर आओ, ठीक है। तो देखो भाई, अब तुम्हें पता है लैम्डा अगर सेम दे रखा है तो लैम्डा सेम करो कम से कम। फोटोन है, देखो भाई डी ब्रोगली वेवलेंथ का तुम्हें फॉर्मूला पता है, लैम्डा इज इक्वल टू क्या होता है, H upon P,
yes sir
ये डी ब्रोगली के लिए होता है। अच्छा, और जो फोटोन के लिए होता है, फोटोन के लिए हम क्या फॉर्मूला लगाते हैं, H C by lambda, सुना होगा ना, ठीक है।
H C by lambda.
अभी हम पहले इस इलेक्ट्रॉन के लिए देखते हैं। तो अगर मैं मोमेंटम देखूंगा तो मोमेंटम क्या बन जाएगा फिर, एच अपॉन लैम्डा, ठीक है। तो अब अगर मैं काइनेटिक एनर्जी निकालूंगा तो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला हमने पहले से ही निकाल रखा है, P square by two M. अभी ध्यान से देखो, करा था ना यही half M V square, M से एम मल्टीप्लाई कर दिया तो P square by two M आया था, ठीक है।
Yes sir.
और पी को मैं क्या लिख सकता हूँ, पी को, Very good, ये यहाँ पे कर रखा है।
H by lambda.
तो पी हो जाएगा मेरे पास एच स्क्वायर अपॉन में लैम्डा का स्क्वायर और अपॉन में टू एम। देखो कुछ चीजें हल्की हल्की अच्छा मैच नहीं कर रही है अभी, कोई बात नहीं, ठीक है ठीक है, ऊपर से भी मैच नहीं कर रहे हैं, लेकिन क्या पता भी मैच करेंगी, ठीक है, मेरे को खुद नहीं पता अभी। तो यहाँ पे ये आ गया, ठीक है भाई, अभी यहाँ पे कर दो। अब आते हैं फोटोन के ऊपर। अगर मैं एनर्जी ऑफ फोटोन की बात करता हूँ तो ये तो ये तो वेव नेचर है पूरा, तो वेव नेचर क्या होता है, एच म्यू, फोटोन तो वेव नेचर होता है ना, तो एच म्यू लगाते हैं, और एच म्यू का मतलब क्या होता है, S C by lambda.
Yes sir. H C by lambda.
ठीक है भाई, तो ये एनर्जी ऑफ द फोटोन है। अब देखो उसने क्या बोला हमसे कि इतने times of the kinetic energy, इसका मतलब ये इनटू में काइनेटिक एनर्जी लिखा है ना ऐसे,
Yes sir.
Yes sir.
और ये एनर्जी है, तो इसका मतलब हमें रेशियो क्या निकालना है, एनर्जी अपॉन में काइनेटिक निकालना पड़ेगा ना, ताकि वो उधर आके काइनेटिक बन जाए।
Yes sir.
भाई जो चीज यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रही है इससे, वो इक्वल के पहले डिवाइड रही होगी ना, इसका मतलब हमें एक्चुअली में निकालना क्या है,
Hmm. Photon upon electron.
हाँ एनर्जी ऑफ फोटोन अपॉन में काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन।
Hmm.
ठीक है, वेरी गुड कृति।
Hmm.
तो एनर्जी ऑफ फोटोन, तो एनर्जी मेरे पास कितना होता है जरा बताना एक बार, अभी भी निकाली तुमने ये H C by,
H C by lambda.
Lambda.
और काइनेटिक एनर्जी भी कितनी निकाली,
H C by
H square upon two M.
H square upon में लैम्डा स्क्वायर अपॉन में
Square.
lambda square.
टू एम। तो क्या कुछ चीजें कट रही हैं, एच से एच कटा, लैम्डा से एक लैम्डा कटा, और भी कुछ कटा क्या, नहीं कटा, तो ये टू एम ऊपर आ जाएगा, तो टू, अच्छा Two lambda M C upon में एच, बताओ कितना इजी था।
नहीं। यस सर, तब आ जाएगा।
एनर्जी ये रहा, काइनेटिक एनर्जी को उधर लिख दो, जो डिवाइड में वो मल्टीप्लाई होता है, ये बात पता है मैथ वाले बच्चों, ये तो बायो वाले बच्चों को भी पता है, ठीक है।
यस।
तो energy is equal to two lambda C, मतलब दिखने में कितना टफ लग रहा है लेकिन एक सेकंड में हो गया। याद रहेगा तरफदार एवरीबॉडी, आदित्य,
सर लैंग्वेज ऐसी क्यों दे देते हैं फिर?
हाँ वो जानबूझ के दी जाएगी क्योंकि इस ऐसे पहली बार आया तो पहली बार में सबके, सबकी हालत खराब हो गई थी। ये उस टाइम पे यही हॉट क्वेश्चन माना गया था, ये सब बच्चे बाहर आके पूछ रहे सर सर ये कैसे क्वेश्चन होगा, सर ये क्या आ गया, सर ये तो एनसीईआरटी में है ही नहीं। अरे तो भाई यूज करवाया ना, यूज तो एनसीईआरटी में तो है, एनसीईआरटी में जो है वो डिट्टो थोड़ी आता है, तुम नर्सरी के बच्चे थोड़ी हो कि ये तो एनसीईआरटी में था ही नहीं, ऐसे ऐसे क्वेश्चन आएँगे सारे। भाई ट्वेल्थ में आओ, फिजिक्स लिए साइंस लिए तो थोड़ा बहुत तो चेंज होगा ही। किसी को भी कोई डाउट है? यस, अ, क्या नाम है, श्रेया दिल्ली बेली,
नो सर।
ठीक है। अब ये क्वेश्चन जिसने कर दिया इसका मतलब उसको ये वाला चैप्टर ऑलमोस्ट आ गया है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन में चलो उसी के जैसे जैसे तुमने अब तक सीखा है, सारे बच्चे एक बार क्वेश्चन लिखे, calculate the ratio of the, उसी के जैसा है जो तुमने पहले वाला सीखा था, calculate the ratio of the accelerating potential, accelerating potential required, required to, required to accelerate, required to accelerate a proton, a proton and second alpha particle, ये एक ही का पार्ट है, अलग-अलग नहीं है, कहीं से अलग-अलग ले लो। And alpha particle to have the, to have the, to have the same, to have the same de Broglie wavelength, to have the same de Broglie wavelength. मतलब कुल मिला के बात यह है कि दोनों की, अ, डी ब्रोगली वेवलेंथ सेम है, अल्फा की और, अ, प्रोटॉन की। अब तुम्हें पोटेंशियल का रेशियो निकालना है, तो पोटेंशियल का रेशियो निकालो।
और सर मुझे एक सर डाउट था।
हाँ हाँ पूछो।
ये सर वो सर वो डी ब्रॉगली वाले में सर वो लैम्डा और मास रिलेट हो गया था जो इनडायरेक्टली था।
हाँ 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 हाँ,
तो सर वो वेवलेंथ के पास मास इनडायरेक्टली मतलब वो समझ में नहीं आया।
कहाँ पे? यहाँ पे इस वाली स्लाइड में,
नहीं नहीं सर वो पहले जो थ्योरी पढ़ाया था आपने।
यहाँ पे पीछे की साइड आज हुआ था या नहीं?
नहीं जब पहले मतलब जब डी ब्रॉगली वाला पढ़ा रहे थे आपकी जो रिलेट कराया था।
अच्छा lambda, जैसे E is equal to M C square है ये, और ये
De Broglie sir yes sir. Sir नहीं sir lambda is equal to H by M V वाला।
इसमें डाउट है lambda is equal to H by M V.
Yes sir मतलब लैम्डा और मास इनडायरेक्टली मतलब मास कैसे आ गया वेवलेंथ के पास वो पूछना था।
जो तुमने जहाँ पे मैं जहाँ पे तुमको डाउट हो रहा है ना, एक बार उसके पिक क्लिक करके सर्कल करके व्हाट्सएप करना कि ये चीज समझ नहीं आई। सम-, ये तो साफ साफ है ना कि lambda is equal to H by M V तो इनवर्सली ही तो है।
नहीं सर मैं पूछ रहा था कि वेवलेंथ के पास इनडायरेक्टली मास कैसे आ चु- मतलब कैसे आ गया मतलब वो रिलेशन समझ में आ गया जो आपने कराया था बट थियो, थ्योरी मतलब थ्योरेटिकल नहीं आया मतलब कैसे हुआ है।
हाँ, लैम्डा और मास में इनवर्स रिलेशन कैसे हुआ?
Yes sir.
भाई मुझे एक बात बताओ, ये lambda is equal to H by M V है राइट now. अगर तुम ये तो सामने ही दिख रहा है जो तुम क्वेश्चन पूछ रहे हो, एच क्या अपने आप में कांस्टेंट होता है, तो जब तुम प्रोपोर्शनलिटी को हटा के कांस्टेंट लगा सकते हो तो कांस्टेंट को हटा के प्रोपोर्शनलिटी लगा सकते हो, ऐसे बताओ भाई। प्रोपोर्शनलिटी को हटा के कांस्टेंट लगाते हैं तो कांस्टेंट को हटा के प्रोपोर्शनलिटी लगा लिया, तो अब लैम्डा और एम के बीच में डायरेक्ट रिलेशन हुआ या इनवर्स?
Yes sir. Yes sir. इनवर्स।
तो यही तो शायद तुम पूछ रहे हो।
नहीं मैं ये नहीं सर मैं बाद में अब पूछूँगा आपसे।
एक काम करो, एक काम करो, जो भी तुम पूछ रहे हो ना जल्दी से, अ, उसके पिक क्लिक करके सर्कल करके भेज दो सर, ये पूछ रहा हूँ मैं, ठीक है? क्योंकि ऐसे मैंने बहुत सारे पोर्शन पढ़ाए हैं, अब कौन सा वाला तुम पूछ रहे हो इसमें थोड़ा सा हो जाता है मुझे भी।
सर फोर is to वन आ रहा है।
हाँ हाँ बोलो बोलो Shreya.
Four is to one आ रहा है।
फोर इस टू वन आ रहा है सबका?
सर मेरा eight is to one आ रहा है।
Yes sir.
eight is to one है।
Sir मेरा one is to eight.
ठीक है।
वही एट।
कृति कृति वेरी वेल क्या क्या आ रहा है वैंक तुम्हारा?
One is to eight.
अच्छा मतलब वही उल्टा कर दिया। ठीक है ठीक है, वो भी सही है। वन इज टू एट बोलो या एट इज टू वन तुमने I guess alpha upon में प्रोटॉन लिया होगा ना?
यस सर
हाँ जिसने अल्फ़ा अपॉन में प्रोटॉन लिया उसका वन इज टू एट आएगा, जिसने प्रोटॉन अपॉन में अल्फ़ा लिया है वो एट इज टू वन आएगा, मेरे अकॉर्डिंग। बाकी तुम लोगों का चेक कर लो एक बार।
ये सब मैंने प्रोटॉन अपॉन अल्फा किया तो एट इज टू वन आ रहा है।
हाँ बिल्कुल सही है कृति, वेल done,
यस सर आ गया eight to one.
Great Shreya, okay चलो भाई। और आर्यन भदौरिया, भदौरिया तरफदार, आजकल क्या हो गया, तुम रिप्लाई नहीं करते हो, बहुत कम रिप्लाई करते हो, तबीयत खराब हो गई क्या तुम्हारी फिर से?
नहीं सर।
थोड़ा एक्टिव रहा करो थोड़ा ग्रुप क्लास के अंदर। एक तो ऑनलाइन क्लासेस है, ऊपर से वीडियो ऑफ रखते हो और ऊपर से इंटरेक्शन भी एकदम अच्छा नहीं हो पा रहा है।
Sir.
लास्ट बैच है तुम्हारा, मतलब लास्ट बैच का मतलब तीन चार महीने बचे हैं बताओ एकदम स्कूल खत्म होने में, तो थोड़ा सा इंटरेक्टिव और थोड़ा सा मेमोराइजिंग करके जाओ सब बच्चे। एकदम शांत शांत रहते हो, अपने ही वर्ल्ड में बिजी रहते हो, तो थोड़ा सा हैपनिंग।
Sir.
हाँ हाँ बोलो, यस श्रेया बोलो बोलो तुम बोलो, यस।
Sir मेरा टेस्ट है स्कूल में एक, तो मैं जाऊँ?
अच्छा अभी है टेस्ट, हाँ हाँ बिल्कुल जा सकते हो, मैं वैसे भी क्वेश्चन ही करा रहा हूँ, मतलब क्वेश्चन तो इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन ठीक है जा सकते हो।
हाँ।
बाय तो बोल दो एक बार कृति दीक्षा को। अरे ऐसे नहीं, अच्छा पर्सनली कर दिया होगा, ठीक है चलो। <laughs> ठीक है भाई। और यहाँ पे वो ये क्या सुकृति, आजकल सुकृति मतलब कभी भी रैंडमली क्लास से चली जाती है, मैंने वैसे मैंने नोटिस किया है सुकृति क्लास में बहुत कम होती है, कभी भी आती है कभी भी चली जाती है। विदुषी है क्लास के अंदर? कुछ बच्चों का बिल्कुल अलग ही लेवल का चल रहा है, पता नहीं समझ नहीं आ रहा हो क्या रहा है क्लास के अंदर। आधे बच्चे ज्वाइन कर रहे हैं, आधे बच्चे ज्वाइन नहीं कर रहे हैं। ये स्कूल की क्लास चल रही है क्या तुम्हारी? इतना लाइटली ले रहे हैं कुछ बच्चे क्लास को, बोर्ड है ये, बर्बाद हो जाओगे अगर फिजिक्स में ऐसा रहा तो, फिर कुछ नहीं हो पाएगा। हाँ ठीक है, जिसके पास पैसा है अंधा खूब खासा अच्छा खासा, तो इज्जत के साथ कॉम्प्रोमाइज करनी है तो ठीक है, पैसा फेंको, एडमिशन ले लेना। तीन चार महीने बचे हैं, पता नहीं क्या क्लास का मजाक बना के रखा हुआ है। ना वीडियो ऑन करनी है, ना इंटरेक्टिव रहना है क्लास में, कभी भी आ रहे हो क्लास में, कभी भी जा रहे हो, कुछ भी हो रहा है, पता नहीं कैसे होगा, मुझे तो समझ नहीं आ रहा इस बार। कुछ बच्चों की हालत बहुत बुरी है, मैं, मैं नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन कुछ बच्चों की हालत ऐसी है कि अगर पेपर अगर थोड़ा सा भी टेढ़ा मेढ़ा आ गया तो सीधे फेल हो, सीधे फेल, कंपार्टमेंट भी नहीं, सीधे फेल, ये अब अगले साल करना सर।
और 90 की तो सबने वो छोड़ दो फिर। हाँ भाई, क्या क्वेश्चन था मेरा? मेरा क्वेश्चन है calculate the ratio of the accelerating potential required to accelerate a proton and an alpha particle to have the same de Broglie wavelength. तो मुझे एक बात बताओ, लैम्डा के बीच में मैंने तुम्हें पहले से एक रिलेशन बताया, अभी एच बाई एम वी था, तो एच बाई पी का मैंने क्या रिलेशन बता रखा है, वही आज सबसे ज्यादा फॉर्मूला जो यूज हुआ है वो यही तो हुआ है, To M Q V.
Yes sir. Under root two M. Yes sir.
तो अब पी की जगह पे मैं क्या ले सकता हूँ, root two M Q V. सबसे ज्यादा फॉर्मूला यही तो यूज हो रहा है। तुम्हें क्या लगा कि ऐसा क्वेश्चन आएगा कि सर मोमेंटम दे रखा है, एच अपॉन पी निकल गया? भाई ट्वेल्थ में हो, केजी में नहीं हो कि lambda is equal to H P पे क्वेश्चन आएगा। जानबूझ के ऐसी टाइप के क्वेश्चन आएँगे रिलेट करने वाले, और एंट्रेंस में भी सेम डिट्टो ऐसे ही आते हैं। सेकंड बुक में, एंट्रेंस में और ये सीबीएसई बोर्ड में कोई डिफरेंस नहीं है इतना, सेम क्वेश्चन आते हैं। एच अपॉन में रूट टू, अच्छा तो ये मेरे पास लैम्डा यहाँ पे आ चुका है। अब कंडीशन क्या बोली थी, लैम्डा दोनों का क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। तो lambda P is equal to lambda alpha.
Lambda alpha.
अच्छा तो दोनों का इक्वेट कर दे, तो ये, अ, रूट टू एम पी, एम के लिए एम ही लिखते हैं, क्यू के लिए क्यू ही लिखेंगे। और ये क्या पोटेंशियल सेम है इस बार?
नहीं सर, उसी का रेशियो निकालना है।
वही तो निकालना है, हाँ उसी का तो निकालना है। कुछ बच्चों ने तो यही काट दिया होगा कि हर बार यही तो हुआ है, तो इस बार भी हो रहा होगा। अच्छा अल्फा कितने टाइम्स होता है, कुछ आया क्या यहाँ पे? कुछ भी नहीं आया शायद। ठीक है, वेरी गुड। अतुल, अतुल आया क्या?
यस सर, फोर टाइम्स होता है।
अच्छा अच्छा हाँ अतुल, तो ये इसका मतलब मास कितने टाइम्स होता है? अच्छा मास टू टाइम्स होता है, ठीक है, Okay okay, charge two times, और ये पोटेंशियल क्या हो जाएगा मेरे पास, अल्फा।
फोर टाइम्स। four times.
तो एच से एच कट जाएगा, ठीक है। तो अब मुझे रेशियो निकालना है, तो एक का क्या काम करना चाहिए, एक काम करें स्क्वायर कर दें तो बेटर रहेगा, दोनों साइड स्क्वायर कर दोगे तो हट ही जाएगा पूरा।
Yes sir.
तो we alpha और वी को मैं इधर ले गया और वीपी को इधर ही रहने दिया, तो ये जाएगा इधर की साइड, तो ये पूरा इधर की साइड जाएगा, तो इधर बचेगा सिर्फ और सिर्फ, अच्छा ये सब तो कट ही जाएगा ना यार, टू से टू कटा, एम से एम कटा, क्यू से क्यू कटा, तो इधर आ गया वन, और ये कितना हो जाएगा फोर टू जा एट, तो वन इज टू एट आ गया, ये इधर आ गया ना भाई, पूरा कट गया आपस में, और यहाँ पे फोर टू जा एट बचा।
यस।
नहीं आया कुछ समझ।
आ गया सर।
अनन्या, महक, रितेश, कोई डाउट है इसके अंदर?
No sir.
No sir.
क्वेश्चन में कंडीशंस दी जाएँगी तुम्हें, उसी अकॉर्डिंग तुम्हें फॉर्मूला डिसाइड करना है, और जो कंडीशन दी जा रही है इक्वेट कर दो, बस उसको इक्वेट कर देना है, इस तरीके से आंसर निकल के आ जाएँगे, ठीक है। अच्छा थ्रेशोल्ड वेवलेंथ क्या होती है वैसे? थ्रेशोल्ड वेवलेंथ
Sir lambda naught.
Yes तो वो तो वेरी गुड बहुत अच्छी तुम्हारी रिप्रेजेंटेशन डब्ल्यू नॉट से आता है वर्क फ़ंक्शन से, जैसे एच म्यू नॉट होता है थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी तो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी होता है तो ये हो जाएगा S C by lambda naught ठीक है?
नहीं मतलब वो यस
तो ये थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है, ध्यान रखना। और ये थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होनी चाहिए, क्योंकि ये डिनोमिनेटर में है, तभी तो ये ओवरऑल कम होगा। भाई, तुम क्या
यस सर
यस सर
चाहते हो, तुम्हारा वर्क फ़ंक्शन ज़्यादा होना चाहिए, कम होना चाहिए इंसिडेंट लाइट से?
कम।
कम होना चाहिए ताकि ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी आए। तो इसके लिए ये थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होनी चाहिए, कम होनी चाहिए?
ज्यादा।
ज्यादा।
ज़्यादा होगी तभी तो। और फ्रीक्वेंसी, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, थ्रेशोल्ड
ज्यादा।
कम।
कम कम सर कम।
फ्रीक्वेंसी
कम।
कम।
वो तो ऊपर है ना भाई, तो
Yes sir.
Yes sir.
ये कम होनी चाहिए। तो ये ज़्यादा होगा तभी तो ये पूरा कम बनेगा। तो ये सब चीज़ें तुम लोगों को पता होनी चाहिए। अच्छा, मोमेंटम और काइनेटिक एनर्जी के बीच में क्या रिलेशन है? Quickly.
Under root two M K P is equal to M
very good, शाबाश कृति। मुझे लगता है कि फिजिक्स में अगर आ, किसी को सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट है तो यहाँ पे कृति ढंग से रिप्लाई कर रही है, बाकी लोगों का मैं कुछ कह नहीं सकता। दो तीन बच्चे और हैं लेकिन रिप्लाई नहीं करते ना वो लोग, शर्माते हैं थोड़ा सा से। कोई बात नहीं, चलो। तो अभिषेक, तुम्हें समझ में आ रहा है ये सब क्या चल रहा है? तो DUAL NATURE का ध्यान रखना, कोई एक्सक्यूज नहीं, बहुत जल्द टेस्ट होगा और ऐसा भी हो सकता है क्लास में एकदम रैंडमली सरप्राइज टेस्ट हो जाए। तो अच्छा ठीक है, अरे वाह डरा दिया।
ओके सर।
यहाँ के सारे बच्चे एकदम एकदम खौफनाक तरीके से बोलते हैं। ठीक है, तो सब बच्चे DUAL NATURE की प्रैक्टिस खत्म कर देंगे संडे तक। कल तुम्हारे पास पूरा दिन खाली है, ठीक है? कुछ टेस्ट वेस्ट तो है नहीं, तुम्हारा टेस्ट हो गया एक बच्चे वाले टॉपिक का, मिक्की माउस टॉपिक, ठीक है? मैट्रिक्स और डिटर्मिनेंट।
सब पेपर हार्ड था।
बहुत ज्यादा।
अच्छा पेपर हार्ड था, अच्छा अच्छा ठीक है चलो।
हाँ।
तो अब इतनी इतनी बार तो टेस्ट हो चुका है तुम्हारा डिटर्मिनेंट का, पहले भी हुआ होगा, बीच में भी हो।
सर वैसे कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का टेस्ट कब होगा?
हाँ हाँ अच्छा, तुम्हारे प्रिपेयर हो गया क्या कोऑर्डिनेशन? ठीक है, अच्छा अच्छा, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड और ये DUAL NATURE दोनों का एक साथ टेस्ट होगा अगले संडे।
नहीं वो पूछ रहा था।
सर ये एक फिजिक्स और एक केमिस्ट्री।
अरे एक मिनट सर, ये
हाँ सर वो
हाँ हाँ
क्या बात हुई सर?
चेंज।
कि अरे तो तुम्हारा कल संडे फ्री है ना पूरा,
अरे सर स्कूल का भी तो है।
तो ये मैनेज करो, यही तो लाइफ है। लाइफ लाइफ एक स्ट्रगल है, स्ट्रगल को स्ट्रगल नहीं करोगे तो क्या होगा फिर? मतलब स्ट्रगल भी नाम भी है स्ट्रगल, और स्ट्रगल में कुछ स्ट्रगलिंग भी नहीं करना पड़ रहा, तो फिर ऐसे थोड़ी बात होता है।
सर एक
ठीक है, मेहनत।
मैंने बहुत स्ट्रगल की है।
हाँ तो <laughs> ये कहाँ का डायलॉग है ये? मैंने ये कुछ चलता है ना ट्रेंडिंग।
अनन्या पांडे।
अच्छा अच्छा, हाँ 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 हाँ, उसमें बोलते हैं। ठीक है, तो ठीक है भाई, स्ट्रगल करो, ठीक है, ताकि तुम बोल भी पाओ। आने वाली जनरेशन को तुम लोग क्या बोलोगे कि हमने क्या किया था, मजाक करते थे, हम टेटर हमारे एक सर थे, वो हंसाते मतलब ऐसे हँसते रहते थे, हमें भी हँसते रहते थे और हमने कुछ पढ़ाई नहीं करी।
हम कोविड के टाइम पढ़ते थे सर इससे ज्यादा क्या बोले अब।
हाँ सर इससे ज्यादा क्या स्ट्रगल है।
कोविड के टाइम पे, बल्कि कोविड के टाइम पे तो सबसे ज़्यादा पढ़ना चाहिए, क्योंकि तुम घर में बैठे हो तो टाइम वेस्ट करने से अच्छा है कुछ यूटिलाइज करो, ठीक है? चलो तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, बाकी मिलते हैं हम अपना नेक्स्ट क्लास के अंदर, ठीक है? बाय बाय, टेक केयर। ये चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, इस चैप्टर की तैयारी स्टार्ट कर दो, नेक्स्ट चैप्टर नेक्स्ट क्लास में स्टार्ट करेंगे एटम्स।